होते हैं। मुझे ये बताइए कि क्या ये जो एंटी सैटेलाइट वेपन्स हैं या कोई भी और इस तरह के जो वेपन्स हैं, इनके ऊपर चेक करने के लिए क्या कोई सिस्टम मौजूद है या ये आर्म्स कंट्रोल रिजीम के अंडर फॉलो करते हैं? कौन से ऐसे इंटरनेशनल कवानीन हैं जो Bharat के ऊपर पाबंदी लगा सकते हैं या इसको कंट्रोल करने के लिए कि जैसा Bharat का क्लेम है कि ये पीसफुल पर्पज़ के लिए।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज मैं आपके लिए एक नया पाकिस्तानी वीडियो लेके आई हूँ, तो एक बार वीडियो देखिए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, COMMENT करें और वीडियो को SHARE करें। मैं मिलती हूँ आपको वीडियो के आखिर में।
आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे एंटी सैटेलाइट टेस्ट और उसके होने वाले जनूबी एशिया और मुस्तकबिल के असरात के हवाले से, और हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में सरमद ज़िया, जो कि रिसर्च फेलो है Centre for International Strategic Studies. Sarmad, welcome to our program.
Thank you.
Sarmad, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि ये एंटी सैटेलाइट टेस्ट क्या होता है और ये किन मकासद के लिए किया जाता है?
राइट, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि uh, जो सैटेलाइट्स होती हैं उनका यूज़ क्या होता है।
जी।
सैटेलाइट्स पीसफुल यूजेस के लिए भी होती हैं और मिलिट्री यूजेस के लिए भी होती हैं। जो पीसफुल यूजेस के लिए होती हैं उससे एग्रीकल्चर, आपके वेदर के हालात, डिफरेंट चीज़ों को देखने के लिए, कम्युनिकेशंस के लिए, मीडिया के लिए, इन चीज़ों के लिए इसका इस्तेमाल होता है। When it comes to the military use तो इसमें रिकॉन होता है, सर्वेलेंस होता है, इंटेलिजेंस ऑपरेशंस होते हैं, जीपीएस सिस्टम्स होते हैं जिसके थ्रू आप दुश्मन के जो डिफरेंट लोकेशंस हैं, डिफरेंट मूवमेंट्स हैं, उस पर आप नज़र रख सकते हैं। अब बात करते हैं एंटी सैटेलाइट टेस्ट की। Anti satellite test basically are the test जो कि दुश्मन की सैटेलाइट को तबाह करने के लिए एक कैपेबिलिटी डेवलप की जाती है। इंडिया ने जो रिसेंट टेस्ट किया है that basically translates into India's capability uh, which can be used to destroy an enemy satellite. फ़िलहाल जो उन्होंने टेस्ट किया है वो उन्होंने अपनी सैटेलाइट को जो कि उन्होंने लास्ट ईयर लॉन्च की थी उसको उन्होंने मार गिराया है। और ज़ाहिर सी बात है जंग के दौरान अगर आपकी रिकॉनेसेंस और सर्वेलेंस और इंटेलिजेंस ऑपरेशंस पर आ, को डिस्ट्रॉय कर दिया जाए जो कि सैटेलाइट बेस्ड हो, तो इससे जंग पर बहुत ही नेगेटिव असरात मुरत्तब होते हैं।
बिल्कुल सर, मैं जैसा आपने बात किया कि Bharat ने अपनी ही सैटेलाइट को मार गिराया, तो यकीनन जो स्पेस है वो भी इससे इफ़ेक्ट हुई होगी। तो इस तरह की जो टेस्टिंग होती है उसके हमारी जो नेचर है, हमारी जो स्पेस है, आउटर स्पेस है स्पेसिफिकली, उस पर क्या इफ़ेक्ट्स सामने आता है हमारे?
नेचुरली जब उन्होंने ये, क्योंकि लो अर्थ ऑर्बिट में सैटेलाइट थी तो इसके तक कम से कम साढ़े छः हज़ार पीसेस टूट के स्पेस में बिखर गए। बहुत सारे टुकड़े ऐसे होते हैं कि जो कि ज़मीन पे वापस आ जाते हैं और वो बर्न हो जाते हैं क्योंकि उसका ड्रैग होता है फ्रिक्शन का, when something re-enters the earth's atmosphere, तो उसमें फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन uh, इस पर बहुत ज़्यादा नेगेटिव असरात इस इस वजह से भी होते हैं क्योंकि uh, जो टुकड़े होते हैं वो हाई वेलोसिटी में होते हैं और वो उनके एलिप्टिकल ऑर्बिट में चले जाते हैं and there so many satellites.
और वो आपकी जो स्पेस में और दूसरी सैटेलाइट्स हैं उनको जाके तबाह कर सकते हैं या उनको इफ़ेक्ट कर सकते हैं।
जी जी बिल्कुल, एग्जैक्टली। तो वही मैं बताना चाह रहा था कि वो एलिप्टिकल ऑर्डर में जब आते हैं, ऑर्बिट में आते हैं, तो वो डिफरेंट सैटेलाइट्स, क्योंकि स्पेस में वेदर से लेके जीपीएस सिस्टम से लेके आजकल बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि सैटेलाइट्स पे डिपेंड करती हैं। तो इवन जो यूएस के जो नासा है उन्होंने भी कहा है कि इंडिया के जो टेस्ट है इसका बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट है, इम्प्लीकेशंस हैं for international space station as well, और वेरियस सैटेलाइट्स इससे मुतासर हो सकती हैं, तबाह भी हो सकती हैं।
बिल्कुल। सरमद, आप मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि देखें, जैसा मैंने अपने इंट्रो में ज़िक्र किया कि Bharat जब इस किस्म के मिसाइल टेस्टिंग करता है या एंटी सैटेलाइट टेस्ट अब जब उसने ये किया है, because technology तो उनके पास अगर मौजूद थी बट अब उसने उसकी टेस्टिंग कर ली, तो ये हमारे जो साउथ एशियन रीजन है, जब ऑलरेडी हम देखते हैं कि Bharat की वजह से ही आपके जो दूसरे ममालिक हैं ख़ित्ते के, वो आपको आर्म्स रेस में इंडल्ज नज़र आते हैं, तो इसके जनूबी एशिया पे, साउथ एशिया पे क्या इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं?
देखिए, जिस तरह के आईएसपीआर ने भी कहा, पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने भी कहा कि this was a test against an enemy that did not exist, that does not exist. Bharat का इस वक्त इस टेस्ट करने का मकसद uh, जो है समझ से बाहर है। uh, पूरी दुनिया ने
क्योंकि दूसरी जानिब हमें मोदी सरकार की जानिब से एक ट्वीट भी नज़र आई, उन्होंने कहा कि ये तो एक पीसफुल पर्पज़ के लिए ये टेस्ट किया गया है और इससे दुश्मन को ख़तरा नहीं होना चाहिए, जबकि हम देखते हैं कि बाकी इदारे तनकीद कर रहे हैं कि ये जो टेस्ट है ये ख़ित्ते के अमन को मुतासर कर सकता है, तो आपको किसी तौर पे आप इसको पुरअमन टेस्ट नहीं कह सकते।
जी बिल्कुल बिल्कुल। Bharat का जिस तरीके से उन्होंने इसको शोकेस किया है, जिस तरीके से इस बारे में बात की है, ये किसी भी एंगल से ऐसा नहीं महसूस होता कि ये एक पीसफुल टेस्ट है। आप पोस्ट पुलवामा सिचुएशन में देखें कि Bharat का क्या रवैया रहा है। आज की भी जो न्यूज़ आई है कि US has basically said that Pakistan F sixteen was not shot down.
बिल्कुल
तो ऑलरेडी Bharat एक बहुत ज़्यादा अंडरमाइन हुआ हुआ है साउथ एशिया में। पुलवामा में उनके जहाज़ गिरे, डोमेस्टिक ऑडियंस जो है उनको भी उन्होंने प्लेकेट करना है, उनको भी किस तरीके से उन्होंने ये बताना है कि हाँ हम इस बात के कैपेबल हैं। और इवन Bharat के अपने आप वेस्ट बंगाल के आप लीडर को देख लें, चीफ मिनिस्टर को जो बैनर्जी हैं, उन्होंने कहा है कि मोदी सिर्फ और सिर्फ अपने लिए, अपनी गवर्नमेंट को उठाने के लिए ये टेस्ट कर रहा है।
सही है। सरमद, इस पे मैं आपसे, Bharat हम देखते हैं कि हमेशा कहेगा ये कि है ये पीसफुल पर्पस के लिए, लेकिन वो ख़ित्ते में थ्रेट हर वक्त एक तरह का पोज कर रहा है।
जी
सरमद, मुझे ये बताइए कि ये जो एंटी सैटेलाइट टेस्ट होते हैं या अगर आपकी जो सैटेलाइट्स मौजूद हैं, क्या इनको किसी किस्म का साइबर थ्रेट मौजूद रहता है हर वक्त?
देखिए, साइबर थ्रेट वैसे तो अगर हम इसको देखें तो ये स्टैंड अलोन प्रोजेक्ट है, लेकिन साइबर थ्रेट तो हमारी रोज़मर्रा की हर चीज़ पर एक साइबर थ्रेट का एक जो है इशू है वो लग चुका है, क्योंकि एवरीथिंग इज़ कनेक्टेड।
लेबल लग चुका हुआ है,
इंटरनेट का दौर है, सैटेलाइट्स हैं, डिफरेंट वो हैं, हैक भी हो सकती हैं। इन इटसेल्फ मिसाइल्स को हैक करना it's not an easy task, क्योंकि इंडस्ट्रियल एंड मिलिट्री गेज होती है उनकी uh, जो सिक्योरिटी होती है, तो it's very difficult and somewhat almost impossible as well. लेकिन देखिए, nothing is impossible in this world, कुछ भी हो सकता है। सैटेलाइट्स को हैक करने की एक बहुत से डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कंपनीज हैं, इंडिविजुअल्स हैं जो कि इसकी कैपेबिलिटी रखते हैं, तो it can not be struck out. लेकिन for the purpose of this A SAT test cyber को हम इसमें uh, इससे अगर दूर ही रखें तो बेहतर है।
ठीक है सरमद, आपके साथ गुफ्तगू का सिलसिला हम जारी रखते हैं, यहाँ लेंगे एक ब्रेक। जी सरमद, ब्रेक पे जाने से पहले आपने तफसील से हमें बताया कि ये जो एंटी सैटेलाइट वेपन्स हैं ये क्या होते हैं। मुझे ये बताइए कि क्या ये जो एंटी सैटेलाइट वेपन्स हैं या कोई भी और इस तरह के जो वेपन्स हैं, इनके ऊपर चेक करने के लिए क्या कोई सिस्टम मौजूद है या ये आर्म्स कंट्रोल रिजीम के अंडर फॉलो करते हैं? कौन से ऐसे इंटरनेशनल कवानीन हैं जो Bharat के ऊपर पाबंदी लगा सकते हैं या इसको कंट्रोल करने के लिए कि जैसा Bharat का क्लेम है कि ये पीसफुल पर्पज़ के लिए, तो इसके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखने के लिए कौन सा ऐसा इदारा या कोई मुल्क मौजूद है?
देखिए, एटीज़ में, सेवेंटीज़ में तो इस पर बात हो रही थी, फिफ्टीज़ में भी इस पर बात हो रही थी, सी डी में भी बात हुई इसके ऊपर, कॉन्फ्रेंस ऑफ डिसआर्ममेंट पे, और पेरिस बनाई prevention of arms race in outer space. लेकिन बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं कि जो कि इस पर एग्री करने नहीं चाहते। बहुत सी ऐसी सैटेलाइट्स हैं जो कि रिडंडेंट हो जाती हैं, जिनका इस्तेमाल नहीं रहता। तो जिस तरह 2008 में यूएस ने एक मिसाइल लॉन्च किया जिसने यूएस की एक डिफंक्ट सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय किया, लेकिन उनका जो एक्सपर्टीज़ का लेवल है और जो अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत ज़्यादा है इंडिया से, और उसको संभालने की एक की ताकत भी रखते हैं, वो एक्सपर्टीज़ भी रखते हैं। वो इंडिया का इस तरीके से टेस्ट करना जो है सिर्फ़ और सिर्फ दूसरे ममालिक को इंस्टिगेट करने वाला एक अमल है। तो अगर बाकी ममालिक करते हैं इसको, इसको फॉलो करते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है स्पेस में एक, एक वेपनाइजेशन का एक दौर चल पड़ेगा। ऑलरेडी चार ममालिक कर चुके हैं इस टेस्ट, बहुत से ऐसे और भी ममालिक हैं कि जिनके पास ये कैपेबिलिटी मौजूद है, लेकिन for the sake of peace वो लोग इसको इस्तेमाल नहीं करते। Bharat ने जो अमल किया इसको ज़ाहिर सी बात है हम तो इसको ऐसा समझते हैं कि ये एक ऐसी एनिमी के ख़िलाफ़ है कि जो कि एग्जिस्ट नहीं करती, लेकिन at the end of the day हमें ये बात भी आ, हम जानते हैं कि Bharat का ये अमल आ, पूरी दुनिया के लिए नुकसानदेह हो सकता है, हमारे अमन के लिए भी, साउथ एशिया के अमन के लिए भी, आ, दूसरे मुल्कों को भी ये आ, वो करेगा, एक आर्म्स रेस में इंडल्ज करेगा Bharat.
और इससे पूरी दुनिया को नुकसान होगा।
थैंक यू सरमद हमारे साथ प्रोग्राम में गुफ्तगू करने के लिए। हम जब देखते हैं कि जनूबी एशिया में पाकिस्तान एक तरफ रीजनल पीस के लिए कोशिश कर रहा है, तो Bharat का ये जो असैट टेस्ट है ये रीजनल पीस को मुतासर कर सकता है। जो आपकी इंटरनेशनल पावर्स हैं उनको सोचना है और Bharat को प्रेशराइज़ करना है कि अगर उसने साउथ एशिया में हथियारों की दौड़ जारी रखी तो ख़ित्ते में किसी सूरत अमन नहीं आ सकता।
हेलो दोस्तों, तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मुझे आपसे एक रिक्वेस्ट करनी है कि आप लोग जो भी इंडियन यूट्यूबर हैं उनके जो वीडियो होते हैं pak के ऊपर, उनको आप डिसलाइक ना करें, क्योंकि यार अपने काका जो है ना वो पाकिस्तान वाले, वो बैठे हुए हैं डिसलाइक करने के लिए, तो आप तो कम से कम लाइक करो। और रही बात COMMENT की, तो COMMENT भी आप इंडिया के सपोर्ट में कीजिए जिससे पाकिस्तानों के पिछवाड़े में आग लगे, ठीक है। उनके हमारे सपोर्ट में करो यार, उनके विरोध में क्यों करो, उसके लिए तो वो खुद ही हैं।